हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, ठीक है। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल देखकर ही समझ गए होंगे कि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे KVS संविदा भर्ती 2024 LATEST NEWS। आप सभी लोगों को पता होगा, जितने भी कैंडिडेट टीचिंग जॉब की तैयारी कर रहे होंगे उनको ये पता होगा कि केंद्रीय विद्यालय में हर साल कॉन्ट्रेक्चुअल की वैकेंसी निकलती है, ठीक है। तो जो कॉन्ट्रेक्चुअल की वैकेंसी क्या होती है कि जनवरी अलग-अलग, मतलब अलग-अलग स्कूल में अलग-अलग रीजन में डिफरेंट डिफरेंट टाइप पे वैकेंसी निकल, मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे वैकेंसी आती है। कहीं पे जनवरी में आना स्टार्ट हो जाता है, कहीं फरवरी, ऑलमोस्ट मार्च एंड तक इंटरव्यू और पैनल लिस्ट प्रॉपर तैयार हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, अभी एक केंद्रीय विद्यालय कैंट इलाहाबाद में वैकेंसी आई है, उससे रिलेटेड बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय में एज अ कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर दो साल तक हमने पढ़ाया है प्राइमरी टीचर, ठीक है। जैसा कि आप थंबनेल में एक दो पिक्चर भी आप देख रहे होंगे। तो मैं डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा केंद्रीय विद्यालय में जो संविदा की नौकरी होती है, कॉन्ट्रेक्चुअल जो टीचर की वैकेंसी होती है और नॉन टीचिंग स्टाफ की भी वैकेंसी है इसमें, तो उनके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, क्या-क्या नुकसान होते हैं, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं, करेंटली मैं इंडियन रेलवे में असिस्टेंट टेलीकॉम के पोस्ट पे वर्क कर रहा हूं, ठीक है। मैं अभी इंडियन रेलवे में, ठीक है, इंडियन रेलवे में, इंडियन रेलवे में असिस्टेंट टेलीकॉम के पोस्ट पे वर्क कर रहा हूं। और मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि केंद्रीय विद्यालय में KVS में कॉन्ट्रैक्ट में जो टीचर होते हैं या नॉन टीचिंग स्टाफ होते हैं, क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं उनको, सैलरी कितनी मिलती है, ठीक है, सैलरी कितनी मिलती है, कितनी छुट्टियां मिलती है, क्या-क्या फैसिलिटी मिलती है और उसका इन फ्यूचर में क्या फ़ायदा है और क्या-क्या नुकसान है, सब कुछ मैं बताऊंगा। क्योंकि मैं केंद्रीय विद्यालय में दो साल ऑलरेडी पढ़ाया हूं और अभी रिसेंटली आप लोगों को पता है कि KVS की जो एग्ज़ाम हुए थे उसमें हमने प्राइमरी के लिए पीआरटी पोस्ट के लिए रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया था, इंटरव्यू भी हमने दिया था, लेकिन फाइनल अनफॉर्चुनेटली मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो कोई बात नहीं, मैं पूरा डिटेल में आपको अपनी जर्नी शेयर करूंगा कि किस तरीके आपको इंटरव्यू की तैयारी करना है और किनके किनके मतलब किस कैंडिडेट के लिए ये कॉन्ट्रेक्चुअल की नौकरी फ़ायदेमंद है, किसके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो थोड़ी आठ दस मिनट की होगी, लेकिन मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दूंगा। तो चलिए मैं डिटेल में पहले नोटिस को आप लोगों को बताता हूँ, उसके बाद उसके फ़ायदे दिखाऊँगा, ठीक है। दोस्तों देखिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, ठीक है। केंद्रीय विद्यालय न्यू कैंट प्रयागराज प्रथम एवं द्वितीय पाली, ठीक है। साक्षात्कार सूचना पूर्णतः अंशकालीन, देखिए यहाँ पे पूर्णतः अंशकालीन लिखा है, तो आप इसको परमानेंट वैकेंसी मत मान लीजिएगा, ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, संविदा की वैकेंसी है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है डिटेल में आप लोगों को बताता हूँ।
इस इस जो मैक्सिमम मैक्सिमम जगह क्या होता है, मैक्सिमम स्कूलों में जो कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी होती है वहाँ पे ओनली इंटरव्यू कंडक्ट होता है, ठीक है, वहाँ पे रिटन एग्जाम नहीं होता है। लेकिन जैसे आप बड़े-बड़े सिटियों में जहाँ पे number of candidate, number of candidate बहुत ज़्यादा अप्लीकेंट हो जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या किया जाता है, एक नॉर्मल छोटा सा एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाता है। उससे क्या होता है कि भीड़ को कम करने के लिए एक एग्जाम कंडक्ट कराकर कुछ कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट कर लिया जाता है और उन्हीं का प्रॉपर इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो पहले आप नोटिस को पढ़ लीजिए अच्छे से। देखिए इसमें लिखा हुआ है प्राइमरी के लिए टीजीटी, पीजीटी और आपके खेल, योग, नृत्य, शिल्पकला, काउंसलर, नर्स, मतलब नॉन टीचिंग स्टाफ सभी का जो रिटेन एग्जाम होगा वो सात फरवरी 2024 को रिटेन एग्जाम होगा, ठीक है, सात फरवरी 2024 को, ठीक है। और इसका फॉर्म जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि आज ही है, ठीक है, पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस, पच्चीस सॉरी पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को। ये देखिए आज लास्ट डेट है और इस पर आपको फॉर्म फिल करके आपको क्या करना है, इनके ईमेल आईडी पर सेंड कर देना है, ठीक है। तो मैं ये वीडियो सिर्फ मैक्सिमम लोगों को तो ये पता हो चुका है, जिनको नहीं पता होगा आज इस वीडियो के माध्यम से आप अभी शाम तक फॉर्म को भर के इस वेबसाइट पे आप सेंड कर दीजिएगा। और मैं बता रहा हूँ देखिए वैकेंसी किसकी किसकी आई है, ये भी देखिए डिटेल लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है क्वालिफिकेशन, साक्षात्कार की पद निमी और पूरा क्वालिफिकेशन दिया है कि क्या क्या चाहिए। तो देखिए सिक्स फरवरी को कंप्यूटर अनुदेशक का होगा, सिक्स फरवरी को स्नातकोत्तर शिक्षक कंप्यूटर के लिए होगा। ये सारी एलिजिबिलिटी है, आप इसको देख लीजिएगा। प्राथमिक शिक्षक का भी छः फरवरी को ही होगा, छः फरवरी को नर्स का होगा, काउंसलर का होगा, प्राथमिक शिक्षक का होगा। ये सारे रिटन एग्जाम का दिया हुआ है, ठीक है, रिटन एग्जाम होंगे, ठीक है। रिटन एग्जाम होने के बाद आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो इसको आप प्रॉपर ऐसे पढ़ लीजिए क्या क्या डिटेल दिया है। और हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिएगा, ये कोई परमानेंट वैकेंसी नहीं है, आपको कोई टी ए डी ए नहीं मिलेगा, ठीक है। किसी पद के लिए आवेदकों की संख्या अधिक होने पर साक्षात्कार तिथि पर भी लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, ठीक, ये डिटेल दिया हुआ है, ठीक है। अब ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको प्रॉपर यहाँ पे फॉर्म को फिल करके फ़ोटो अपना अपलोड कर लेना। अगर इससे भी रिलेटेड अगर कोई डाउट होगा तो मैं इसका भी एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। तो ये डिटेल एप्लीकेशन था, आप एक बार इसको अच्छे से देख लीजिए, प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको डाउट है तो। ये तो रहा एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, सारे पोस्ट के लिए। अब मैं आपको बता दूँ कि सैलरी कितना मिलता है और क्या क्या होते हैं फ़ायदे और नुकसान। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ टीचिंग स्टाफ के लिए, ठीक है, P R T, T G T और पीजीटी। देखिए ये तीन पोस्ट में क्वालिफिकेशन तो आप लोगों को देख ही लिए होंगे। टीजीटी में, अरे सॉरी पीआरटी में इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ मिलते हैं, टीजीटी में छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मिलते हैं और पीजीटी में इकतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है। थोड़े बहुत ऊपर नीचे होंगे तो एग्जैक्ट मुझे नहीं पता है क्योंकि मैं पीआरटी का दिया हूँ, लेकिन इतना पता है कि टीजीटी का छब्बीस हज़ार कुछ रुपये होता है और पीजीटी का इकतीस हज़ार कुछ रुपये, ठीक है। तो ये तो रही सैलरी। तो सैलरी भी बहुत अच्छा है, सैलरी कोई कम नहीं है, सैलरी आपने देख लिया। अब देखिए होता क्या है, ये जो सैलरी होती है आपका डे टू डे बेसिस है, ठीक है। ये जो सैलरी है डे टू डे बेसिस है। आपको करना क्या है, थर्टी डेज की ये सैलरी, मतलब मान के चलिए थर्टी डेज की जो वर्किंग होता है उसमें से वन सी एल आपको मिलता है, मतलब हर month, every month, every month आपको वन सी एल मिलेगा। इस it means आप थर्टी डेज में वन डेज एब्सेंट कर ले जाएंगे तो भी इसकी सैलरी नहीं कटेगी, ठीक है। दूसरी चीज़, हर संडे, संडे की जो छुट्टी होती है उसकी सैलरी आपकी नहीं डिडक्ट होगी, मतलब संडे की भी छुट्टी की सैलरी आपको प्रॉपर मिलती है। अब सेल और क्या-क्या मिलता है इसमें, अगर मान के चलिए कभी स्कूल में दो चार दिन की छुट्टी है, दो चार दिन की छुट्टी है, उसकी भी सैलरी डिडक्ट नहीं होती, मतलब सैलरी आपको प्रॉपर मिल जाता है। लेकिन इसमें होता क्या है, जो ऑटम ब्रेक होता है, ऑटम ब्रेक होता है, विंटर ब्रेक होता है और समर ब्रेक होता है। अप्रॉक्स मान के चलिए ये तीनों ब्रेक मिलाकर अप्रॉक्स दो मंथ के करीब केवीएस में कंटिन्यूअस छुट्टी चलती है। उस टाइम पीरियड में आपको सैलरी नहीं मिलेगा, ठीक है। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। काफ़ी कैंडिडेट को इसके बारे में जानकारी नहीं होगा, तो मैं ऑलरेडी केवीएस में दो साल पढ़ाया हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपका विंटर ब्रेक हुआ, winter break, summer break, autumn break, इन तीनों ब्रेक की सैलरी आपको नहीं मिलेगी। अप्रॉक्स दो महीने कंटिन्यूस आपका बीच में गैप हो जाता है। आ, करीब समर ब्रेक हो जाता है एक से डेढ़ महीने का, ऑटम ब्रेक हो जाता है दस से बारह दिन का, विंटर ब्रेक दस से बारह दिन का, तो मतलब अप्रॉक्स दो मंथ की सैलरी आपको नहीं मिलेगी। ये तो हो गया सैलरी पॉइंट ऑफ व्यू से। अब ये कॉन्ट्रेक्चुअल की नौकरी किसको करनी चाहिए और किसको नहीं करनी चाहिए, देखिए किसको करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए। तो अगर आप बेरोजगार हैं, आप कहीं भी जॉब नहीं कर रहे हैं, घर पे खाली बैठे हैं, तो आपको जॉब करनी चाहिए, इंटरव्यू देना चाहिए और आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो यहाँ पे आप पढ़ाएंगे तो एक आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा, एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, परमानेंट टीचरों के साथ आप बैठकर वर्क करेंगे, उनसे चीज़ें एक्सपीरियंस शेयर करेंगे और डे टू डे अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट आएगा। अब किसको जॉब मतलब अप्लाई नहीं करना चाहिए, अगर आप कहीं कोई भी प्राइवेट सेक्टर में या कहीं पे भी दस से पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये पर मंथ अर्निंग आप कर रहे हैं और वो आपकी परमानेंट जॉब है, तो आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए। इसलिए नहीं करना चाहिए, ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है। होता क्या है इसमें कि जैसे कोई परमानेंट टीचर आता है, बड़े-बड़े सिटियों में क्या करते हैं, आपको एक महीने दो महीने के बीच में ही निकाल दिया जाता है, ठीक है। एक महीने दो महीने आपसे काम कराएंगे, उसके बाद क्या करेंगे, आपको बाहर कर देंगे, ठीक है। तो बड़े-बड़े सिटियों में तो ऐसा होता है, लेकिन जो छोटे-मोटे स्कूल होते हैं आउटर में केवीएस के, वहाँ पे अगर आपका कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर में एक बार ज्वाइनिंग हो जाती है तो ऑलमोस्ट वन ईयर तो आप एक सेशन तो कंप्लीट कर ही लेंगे, ठीक है। एक सेशन के बाद ही निकाला जाता है। जैसे मैं केंद्रीय विद्यालय रिहंद नगर में पढ़ा रहा था, तो वहाँ पे मैं कंटिन्यूअस दो साल तक, दो साल तक हमने दो मतलब दो सेशन, दो सेशन हमने वहाँ पे पढ़ाया, ठीक है। दो सेशन वहाँ पे हमने पढ़ाया। अभी आपको मैं डिटेल भी दिखाऊंगा कि केंद्रीय विद्यालय का हमने इंटरव्यू भी दिया था, लेकिन फाइनल मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो ये फ़ायदे और नुकसान हुए। दूसरी चीज़, अगर आपका केंद्रीय विद्यालय किसी प्रोजेक्ट के अंदर में है, मतलब वहाँ पे सारी फैसिलिटी मिलेगी आपको, रूम का क्वार्ट मतलब क्वार्टर भी मिलेगा, रहने की सारी फैसिलिटी मिलेगी। अगर मान के चलिए केवीएस जो केंद्रीय विद्यालय है किसी प्रोजेक्ट के अंदर में नहीं है, सिविल स्कूल है, civil school in the sense कि वहाँ पे रूम वगैरह की सारी फैसिलिटी नहीं है, तो आपको बाहर खुद रूम लेना पड़ेगा, अपना खुद रूम लेकर आपको रहना होगा, ठीक है। तो मैक्सिमम केंद्रीय विद्यालय जो होते हैं अच्छे सिटियों में होते हैं, किसी प्रोजेक्ट के अंदर होता है, तो मेजॉरिटी ऑफ चांसेस हैं कि आपको वहाँ पे क्वार्टर वगैरह सारी फैसिलिटी मिल जाती है। जैसे मैं जहाँ पे पढ़ा था तो वहाँ पे प्रॉपर बहुत अच्छा रूम मिला था, जो परमानेंट टीचर को रूम मिलता है वही आपको भी रूम मिलेंगे। एज ए परमानेंट टीचर की तरह ही आपको ट्रीट कराया जाएगा, आपको क्लास टीचर भी बनाएंगे, आपको सारा वर्क मिलेगा, बस सैलरी उनसे कम मिलेगी, लेकिन सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलता। और पढ़ाने के फ़ायदे क्या क्या हैं, देखिए अगर आप KVS में कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर पे आप पढ़ाते हैं तो पहली बात आपके अंदर का skill day to day skill develop होगा। दूसरी चीज़, जब कभी केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी आएगी वहाँ पे आपका इसका एडवांटेज मिलता है, ठीक है, इसके फ़ायदे मिलते हैं, इंटरव्यू में बहुत फ़ायदे मिलते हैं। अब आ, मेरा बैड लक कहिए या जो भी कहिए, मेरे को इंटरव्यू में इस बार ज़्यादा नंबर नहीं दी। इस बार की जो वैकेंसी भी आई थी इसमें बहुत इधर उधर हुआ, इसमें क्या बोला जाए, अब मेरी नसीब ही गड़बड़ कर सकते हैं आप। फ़िलहाल मैं क्या मतलब एक सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब में इंडियन रेलवे में असिस्टेंट टेलीकॉम के पोस्ट पर वर्क कर रहा हूँ, तो मुझे बहुत कष्ट नहीं हो रहा, लेकिन मैं टीचिंग जॉब की तैयारी करता रहता हूँ। अभी बहुत सारी टीचिंग आने वाले हैं, जैसे डी ट्रिपल एस बी में आएगी वैकेंसी, अभी देखिए डी ट्रिपल एस बी में आएगी वैकेंसी, यूपी में आएगी वैकेंसी, अभी चंडीगढ़ में वैकेंसी आई है। तो डिफरेंट डिफरेंट जो भी वैकेंसी आती है उससे रिलेटेड आपको मैं अपडेट कराता रहता हूं। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को क्या कर लीजिए, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ये फॉर्म जरूर फिल कीजिए। जो कैंडिडेट अभी बेरोजगार हैं, आप टीचिंग जॉब की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास D Ed, D L Ed, B T C, B Ed जो भी है उसके अकॉर्डिंग आप लोग फिल कर दीजिए। और जो योगा और भी योगा का हुआ, नर्स का हुआ, काउंसलर का, उन सब की भी सैलरी सबका मतलब ये मान लीजिए आप कि ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर, ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर सारे की सैलरी रहती है। किसी भी पोस्ट के लिए ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर ही सैलरी रहती है। तो बहुत अच्छा सैलरी पैकेज भी रहता है। आप मान के चलिए दस हज़ार, बारह हज़ार, कहीं पाँच हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार में किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं, उससे कई गुना अच्छा होता है। इंटरव्यू में क्या होता है उससे रिलेटेड मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो कमेंट करके आप बताइएगा कि सर इंटरव्यू में क्या पूछा जाते हैं, रिटर्न एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं डिटेल में आप लोगों को वीडियो बनाऊँगा, तो आप कमेंट कर दीजिएगा, एक एक कमेंट का मैं रिप्लाई करता हूं। और चैनल पर नए तो प्लीज़ पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी आपको कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर से रिलेटेड डाउट होगा उससे रिलेटेड आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं डिटेल में आप लोगों को एक वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए वीडियो बहुत लेंदी हो रही, इतना ही आज के लिए।